मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं आज क्लास, और आज क्लास में प्रश्नावली 6.4 के आगे के प्रश्नों को हल करवाएँगे। प्रश्नावली 6.4 का पहला प्रश्न हल करवा चुके हैं। अगर आप लोगों ने कंप्लीट नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। तो प्रश्नावली 6.4 के आगे के प्रश्नों को हल करने से पहले अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर नए स्टूडेंट हो, चैनल से जुड़ना चाहते हो तो चैनल को Subscribe कर लें। चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम वीडियो को अपलोड करेंगे तो यूट्यूब द्वारा नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। अगर पुराने स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो स्टार्ट कर देते हैं आज क्लास। आपको दिख रहा होगा प्रश्न नंबर दो, यहाँ पर बताया गया एफ टू पॉइंट जीरो वन का सन्निकट मान ज्ञात कीजिए, और जहाँ यहाँ पर बता दिया गया है फलन दिया गया है, यहाँ पर एफ एक्स बराबर four x square plus five x plus two. अब यहाँ पर हमें क्या ज्ञात करना है, सन्निकट मान किसका, टू पॉइंट जीरो वन का। जैसा हमने प्रश्न एक में सन्निकट मान ज्ञात करवाए थे, वैसे ही यहाँ पर भी प्रश्न नंबर दो में वैसे ही आपको सन्निकट मान ज्ञात करना है, जैसे प्रश्न एक में हमने ज्ञात करवाए थे। तो वहाँ पर आपको पता था कि संख्या को हम चर मानते थे ए एक्स, तो हमें क्या पता चल जाता था एफ एक्स बराबर एक्स। वहाँ पर घात चाहे जितनी हो केवल संख्या को मानते थे। तो यहाँ पर मानना नहीं है, यहाँ पर फलन पहले से दे दिया गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले आपको यही लिख लेना है दिया गया फलन। तो इसका हल आप लोग देखो, यहाँ पर डाल देते हैं प्रश्न नंबर दो का हल। सबसे पहले क्या लिखना है, दिया गया फलन एफ एक्स बराबर फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का दो। हम आपको फार्मूला बता देते हैं किसके किसके मान की हमें जरूरत है। फार्मूला कौन सा लगेगा, एफ एक्स प्लस एच बराबर H F dash x plus का एफ एक्स। तो एफ एक्स यहाँ पर फलन दे दिया गया है, ठीक है। अब हमें एफ डैश एक्स की जरूरत है, तो आपको पता है कि हम अवकलन कर देंगे इसका, तो हमें एफ डैश एक्स ज्ञात हो जाएगा प्रथम कोटि का। तो यहाँ पर जब हम अवकलन करेंगे, आपको पता है हमने एक आपको बात बताई थी, जैसे यहाँ पर आप अवकलन डायरेक्ट कर लो, क्योंकि पार्ट छः हम पढ़ा रहे हैं अवकलज के अनुप्रयोग, तो डायरेक्ट यहाँ पे कर लेंगे, नंबर एक नहीं कटेगा, ये बात आपको पता है। क्योंकि अगर प्रश्न जो है अवकलन में दिया जाता और कहता अवकलन ज्ञात कीजिए, तो हम क्या करते हैं, हर एक स्टेप दिखाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको डायरेक्ट अवकलन कर लेना। आपको पता है एक्स स्क्वायर है, ठीक है, इसकी घात आगे आएगी, हम फार्मूला लगाएंगे एक्स की घात एन का, एन आगे एक घात कम करेंगे तो दो आगे आएगा ना, तो पहले तो आठ मिल जाएगा और एक्स की घात कितनी रहेगी, वन रहेगी। तो हम गणित में क्या करते हैं, एक्स की घात एक लिखते नहीं है। आपको पता है जब ज़रूरत होती है तो घात एक लिखी जाती है, जब ज़रूरत नहीं होती है तो नहीं लिखी जाती। तो आपको ऐसे करके लिख लेना है। ये पहले पद का हो गया। अब जब इसका करेंगे तो आपको पता है चर का अचर में जब गुणा होता है तो अचर आगे आ जाता है। एक्स का अवकलन कितना होता है, वन होता है। तो पाँच का गुणा एक में करेंगे कितना मिलेगा, पाँच मिलेगा। और इसका क्या रहेगा, अचर पद का जीरो रहेगा। अब इसे ना लिखो कोई दिक्कत नहीं है, इसे समीकरण एक डाल देंगे। अब हमें ज़रूरत है एफ एक्स प्लस एच की, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एफ एक्स प्लस एच नहीं ज्ञात करेंगे फलन से, क्योंकि हमको बताया गया F two point zero one का मान। तो हमें पता है जब हम एक्स और एच मानेंगे, जैसे प्रश्न नंबर एक में हमने आपको बताया था संख्या को कैसे मानते हैं, वैसे यहाँ पे मानेंगे, रख देंगे तो हमें डायरेक्ट इसका मान ज्ञात हो जाएगा। तो हमें एफ एक्स प्लस एच का मान यहाँ से नि-, निकालेंगे नहीं, क्योंकि ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, अब आपको क्या करना है, फार्मूला लगा देना है, सन्निकट मान ज्ञात करते हैं, वही फार्मूला लगाना है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एफ एक्स प्लस एच बराबर H F dash X plus का एफ एक्स, यही फार्मूला होता है। अब आपको क्या करना है, इसे तो एट it is आपको लिखना है, एट it is को सेम टू सेम बोलते हैं। एच अब एफ डैश एक्स का मान कितना है, एट एक्स प्लस का फाइव, ठीक है। एफ एक्स का मान देखो कितना है, फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फाइव एक्स प्लस का टू। यहाँ पर मान रख, रख दिया। अब मान रखने के बाद अब आपको पता है कि हम संख्या से एक्स का मान और एच का मान लेते हैं टू पॉइंट जीरो वन। यहाँ से एक्स का मान और एच का मान आपको लेना है, हम आपको बता देंगे। जैसे बहुपद वाले अगर मिल जाएं प्रश्न, जैसे ये फलन आपको दिख रहा है बहुपद में है, ये प्रश्न नंबर दो भी बहुपद में, अगर बहुपद वाले आपको मिल जाएं तो जो दशमलव के आगे होता है उसे आपको ले लेना है एक्स बराबर, और दशमलव सहित को क्या मान लेना है, एच। आपको ये बात ध्यान रखनी है जो हम आपको बता रहे हैं। अगर बहुपद वाले प्रश्न आपको दिख जाएं और आपसे सन्निकट मान पूछ दे किसी भी संख्या का, तो क्या होता है, दशमलव के आगे जो है ना उसको आप यक्स ले लेना, और दशमलव के सहित जो आपको दिख रहा है पॉइंट जीरो वन, दशमलव सहित आपको एच का मान लेना। ये हम आपको बताना चाहते थे। जैसे प्रश्न नंबर एक में प्रश्न नंबर एक में जैसे x का मान मानते थे तो हमने बताया था ऐसा लेना है कि नीचे वाली घात कट जाए, ये आपको सिखाया, या रूट से बाहर निकल जाए। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, जैसा बता रहे हैं वैसा ही सीखना है। यहाँ पर ऐसा नहीं है, बहुपद वाले अगर मिल जाए तो x का मान दशमलव के आगे जो है वो ले लेंगे और दशमलव सहित h का मान लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हमने समझा दिया है। तो यहाँ पर x का मान आपको दो ले लेना है और h का मान जीरो पॉइंट जीरो वन ले लेना है। अब आपको यहाँ पे रख देना है two plus zero point zero one. अब यहाँ पे देखो h का मान क्या है, जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है। अब एट एक्स, एक्स का मान कितना है, टू है। जहाँ जहाँ x है आपको रख देना है टू। अब प्लस का कितना आपको दिख रहा है, फाइव दिख रहा है, रख देना है, ठीक है। इसके आगे देखो यहाँ पर भी आपको x दिख रहा है तो फोर ऐसे रखेंगे। x आपने क्या यहाँ पे रखा है, टू रखा है, यहाँ पे रख लो। प्लस का फाइव इंटू टू प्लस का टू, ठीक है। अब इसको हम हल करेंगे तो आंसर शीट हमको पता चल जाएगी एफ टू पॉइंट जीरो वन की, ठीक है, सन्निकट मान। तो हमें यहाँ पर तो प्रश्न ही बनाना पड़ता है, तो यहाँ पे प्रश्न बन गया। हमने बताया था बराबर के मेरी तरफ या बराबर के इस तरफ क्या होगा, प्रश्न बन जाता है। देखो बन गया। तभी बोल रहे थे कि यहाँ से एफ एक्स प्लस एच ना निकालो, जैसे प्रश्न नंबर एक में निकालते थे एफ एक्स प्लस एच का मान जो हम फलन मानते थे चर में, ठीक है। यहाँ पर पहले दे दिया था, लेकिन हमने बताया एफ एक्स प्लस एच की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इसीलिए नहीं निकाला। देखो पूरा पूरा बन गया, आपको दिख रहा होगा एफ टू पॉइंट जीरो वन, ठीक है। अब आ जाओ आगे, जीरो पॉइंट जीरो वन ऐसे रखेंगे। यहाँ पर देखो आपको दिख रहा होगा गुणा करेंगे सोलह मिलेगा और प्लस का पाँच मिलेगा। अब वहाँ पर आ जाओ, अगर हम इसका स्क्वायर करें, दो का स्क्वायर चार होता है, चार चक्कू सोलह, ठीक है। पाँच का गुणा दो में करें कितना मिलेगा, दस मिलेगा और प्लस का दो, ठीक है। अब आगे देखो जीरो पॉइंट जीरो वन इंटू सोलह पाँच कितने होते हैं, इक्कीस होते हैं, यहाँ पे रख लेना है। अब यहाँ पे देखो सोलह अगर दस जोड़ें तो हमें पता है छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस मिल जाएगा। गुणा करेंगे तो आपको पता है जीरो पॉइंट टू वन प्लस का ट्वेंटी एट। तो जब हम प्लस करेंगे, चाहो तो लाइक टर्म बना लो, लाइक टर्म जानते हो, एक जैसी संख्या, एक जैसे पद बना लो, एक जैसी संख्या सॉरी एक जैसे पद बना लो। जैसे दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक दो, तो यहाँ पर दशमलव के बाद मेरे पास अंक नहीं है, तो आपको क्या करना है, दशमलव के बाद दो जीरो बढ़ा लेना है, क्योंकि अगर अट्ठाईस दशमलव जीरो जीरो है तो इसे क्या पढ़ते हैं, अट्ठाईस ही पढ़ेंगे, चाहे जितने जीरो कर लो। हमें ज़रूरत है कितने अंक की दशमलव के बाद दो अंक है, तो हम क्या करेंगे, दशमलव के बाद दो अंक लगा लेंगे, जीरो जीरो। अब आपको जोड़ने में आराम रहेगी। जब हम जोड़ेंगे जीरो और वन को तो वन मिलेगा, फिर हम जीरो और टू को प्लस करेंगे टू मिलेगा। अब अट्ठाईस दशमलव के आगे क्या है, अट्ठाईस है, इसके दशमलव के आगे क्या है, जीरो। जब अट्ठाईस जीरो को जोड़ेंगे तो अट्ठाईस मिलेगा, ठीक है। ये मान निकला है एफ टू पॉइंट जीरो वन का। अब आप लोग इसे नोट कर लो, ठीक है। ये कंप्लीट हो गया प्रश्न नंबर दो। जैसा प्रश्न नंबर दो हमने आपको हल करके दिखाया, वैसे ही आपको प्रश्न नंबर तीन भी हल करना है। इसको हम रफ कर देते हैं। अब प्रश्न नंबर तीन को हल करवाएंगे, इसे हटा देते हैं, आप लोग नोट करते रहा करो, ठीक है। यहाँ पर नंबर चेंज कर देते हैं, ठीक है। जय महाकाल, एक बार कमेंट कर दो आप लोग, जय महाकाल, जल्दी लग जा सवाल, नहीं तो पेपर में हो जाएगा बवाल। पेपर में बवाल नहीं होगा जब तक हम आपको पढ़ाएंगे। वाईफाई का वादा नंबर सबसे ज़्यादा, वाईफाई का वादा नंबर सबसे ज़्यादा, आ गया वाईफाई, छा गया वाईफाई, ये ये याद रखो। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम लिख लेंगे जो फलन का मान दिया गया है। सेम टू सेम प्रश्न नंबर दो की तरह ही हल करना है आपको, टेंशन ना लेना, ठीक है। एक बात आप लोग नोटिस कर लो, जब तक हम आपको पढ़ाएंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी गणित में। तो हम देखो यहाँ पर लिख लेते हैं एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब माइनस का सेवन एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन, ठीक है। अब आपको पता है हमें एफ डैश एक्स की जरूरत है, ठीक है। अवकलन करेंगे तीन आगे एक घात कम कर देंगे, एक्स की घात एन का लगा लिया। यहाँ पे देखो घात आगे आएगी, पहले तो आपको सात दूनी चौदह लिख लेना है। जब घात आगे आई एक घात कम करेंगे, आपको पता है एक घात लिखेंगे नहीं, क्योंकि जब जरूरत पड़ेगी तब लिखते हैं, यहाँ पे जरूरत नहीं है एक घात की, तो ना लिखो। अब आपको पता है पंद्रह का क्या होगा, जीरो अचर पद है ना, इसीलिए तो यहाँ पर जीरो नहीं लिखेंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, हम्म, एफ एक्स दिया था, एफ डैश एक्स ज्ञात कर लिया, सीधा सीधा आपको फार्मूला यहाँ पे लगा लेना है। एफ एक्स प्लस एच बराबर H F dash X plus का एफ एक्स, ठीक है। अब आपको मान रखना है, इसको आपको एट इट इज लिखना है एफ एक्स प्लस एच को। अब आपको आगे देख लेना है, यहाँ पर एच है, ठीक है, और एफ डैश एक्स है, तो एच को ऐसे ही लिखना है, एफ डैश एक्स का यहाँ से देख लो, तो क्या है थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स प्लस का एफ एक्स कितना है, एक्स क्यूब माइनस का सेवन एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन। अब आपको क्या करना है, जैसे हमने आपको बताया था इसमें एक्स का मान दशमलव के आगे जो लिखा है वही यहाँ पे लेंगे। यहाँ पर बहुत आराम है एक्स का मान और एच का मान लेना। तो एक्स बराबर आपको पता है हम क्या लेंगे, पाँच दशमलव के आगे है ना, इसीलिए पाँच ले लिया। अब आपको क्या करना है, एच बराबर दशमलव के सहित आपको लेना है, दशमलव जीरो जीरो वन। तो कैसे लिखोगे, जीरो पॉइंट जीरो, कहाँ पे है, ठीक है जीरो। अब ये मान आपको रख लेना है, तो यहाँ पे देखो पाँच प्लस यहाँ पे रखो एच का मान zero point zero zero one, ठीक है। अब एच का मान रखो zero point zero zero one, अब यहाँ पे एक्स का मान क्या रखा है पाँच, तो थ्री इंटू फाइव का square minus fourteen into five, ऐसे करके आपको मान रखना है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब आगे देखो, यहाँ पे एक्स क्यूब है, मतलब कितना मिलेगा, फाइव का क्यूब माइनस का सेवन इंटू फाइव का स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन, ठीक है। आपको दिख रहा होगा कि जब हमने x का मान रखा, जहाँ पे x है वहाँ पर आपको पाँच रखना पड़ेगा। यहाँ पे देखो पूरा प्रश्न मिलेगा five point zero zero one मिल गया। हमने आपको बताया था, क्या बताया था कि बराबर के इस तरफ प्रश्न बन जाता है। पहले प्रश्न में भी बताया था, दूसरे वाले प्रश्न में भी बताया था और तीसरे वाले प्रश्न में भी आपको बता रहे हैं। तो zero point zero zero one. अब यहाँ पे देखो कितना मिलेगा, पचम पच्चीस, पच्चीस तिया कितने मिलेंगे, पचहत्तर मिलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, चौदह पंचे कितने होते हैं, सत्तर। अब यहाँ पे आ जाओ, एक सौ पच्चीस मिलेगा माइनस का पचम पच्चीस, ठीक है। अब सात का इंटू करेंगे, सात पना पैंतीस, तीन मिल गया हासिल, सात दूनी चौदह, चौदह और तीन सत्रह, ठीक है, प्लस का पंद्रह। अगर चाहो तो प्लस वाले पहले प्लस कर लो, एक सौ पच्चीस प्लस पंद्रह, बाद में माइनस कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आ जाओ zero point zero zero one. अब यहाँ पर जब हम माइनस करेंगे कितना मिलेगा, पाँच मिलेगा। यहाँ पे आ जाओ, जब हम जोड़ेंगे तो पाँच पाँच कितना होगा, दस होगा, एक और दो तीन और एक हासिल कितना मिलेगा, चार मिलेगा, और ठीक है एक सौ पचहत्तर। अब आगे आ जाओ, यहाँ पर गुणा करेंगे पाँच एकन पाँच, ठीक है, जीरो जीरो इतना गुणा करने पर हमें मिलेगा। अब यहाँ पर आ जाओ, एक सौ पचहत्तर ज़्यादा है, एक सौ चालीस कम है, तो माइनस की ही संख्या में मिलेगी। तो पाँच में से जब हम जीरो माइनस करेंगे तो पाँच मिलेगा। अब सात में से जब हम चार को माइनस करेंगे तो कितना मिलेगा, थ्री मिलेगा। अब आगे देखो, आगे क्या करना है, हाँ माइनस करना है, माइनस आएगा, क्या आएगा, माइनस के आएगा। अब देखो यहाँ पर आपको पता है कि हमें एक जैसा पद, एक जैसी मतलब एक जैसा पद बनाना है दशमलव के बाद। तो यहाँ पे दशमलव के बाद कितने अंक हैं, एक दो तीन, तो यहाँ पर भी आपको करना है दशमलव के बाद तीन अंक कर लेना है ऐसे करके। अब आराम से घट जाएगा, दस में से पाँच जाएगा तो पाँच मिलेगा। यहाँ पर आपको पता है कितना मिलेगा, नाइन मिलेगा। नाइन में से जीरो जाएगा नाइन मिलेगा। फिर यहाँ पे देखो नाइन में से ये वाला जीरो माइनस करो, ये वाला, तो नाइन मिलेगा पॉइंट। अब आपको पता है कि एक हासिल लिया था तब यहाँ पे दस हो पाए थे, फिर यहाँ से लिया था तो यहाँ पे दस हो पाए थे, पीछे नौ, फिर आगे ऐसे बढ़ते रहे। लेकिन यहाँ पे तो चौंतीस मिला, तो चौंतीस में से जीरो घटाएंगे तो चौंतीस मिलेगा माइनस का। तो इसका मान आया है F, F five point zero zero one, ठीक है। इतना आप लोग नोट कर लो इसको, ये भी हो गया। अब प्रश्न नंबर कौन सा हल करेंगे, चार। इसको हम रफ कर देते हैं।
तब तक आप लोग प्रश्न नंबर चार पढ़िए। यहाँ पर हम नंबर डाल देते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है एक्स मीटर भुजा वाले, तो यहाँ पर हम पहले से आपको रफ कार बता दे रहे हैं कैसे आपको लिख लेना है। जैसे भुजा यहाँ पे दे दी गई है एक्स मीटर में, फिर आगे लिखा है घन की भुजा में एक परसेंट की वृद्धि के कारण, एक परसेंट की वृद्धि के कारण, वृद्धि आप लोग जानते हो, हमने आपको वर्धमान ह्रासमान पढ़ाया, तो हमने आपको बताया था कि वहाँ पर वृद्धि होती है तो प्लस में लिखी जाती है आंसर शीट, और अगर ह्रास है तो माइनस में लिखी जाती है। तो वृद्धि कहता है वन परसेंट। हमने आपको बेसिक में क्या बताया था कि अगर आपने भुजा एक्स ले ली तो आपको प्रतिशत को कैसे लिखना है, डेल एक्स अपॉन एक्स, ऐसे करके लिखना है, ठीक है। अगर भुजा ये आर होती, क्या होती हम आपको बता देते हैं, अगर भुजा आर होती तो आपको परसेंटेज किससे लिखना पड़ता, डेल आर अपॉन आर से लिखना पड़ता है, ऐसे करके। तो भुजा पर क्या होता है, डिपेंड होता है कि कैसे आप प्रतिशत को लिखोगे, कैसे आप डेल बी या क्षेत्रफल या आयतन निकालोगे, तो उस पर डिपेंड है। अवकलन भी भुजा पे ही डिपेंड होता है। तो एक बात याद रखना कि भुजा अगर एक्स में है तो एक्स के सापेक्ष ही अवकलन होगा। अगर प्रतिशत में लिखना है तो डेल एक्स अपॉन एक्स करके आपको लिखना है। जैसे यहाँ पर देख लीजिए त्रुटि जीरो पॉइंट जीरो वन, अगर आपने यहाँ पे गोले की त्रिज्या लिखी है तो आर से आपने लिख ली मीटर, तो आपको पता है कि हम ए, त्रुटि कैसे लिखेंगे, डेल आर से, जैसे जीरो पॉइंट जीरो टू ऐसे करके आपको लिखना है। देखो भुजा पर ही डिपेंड होता है अवकलन भी और जो दिया है वो भी। एक बात याद रखना जो हम आपको बताना चाहते हैं, ठीक है, बाद में तो आपको पता ही है कि हमें सन्निकट मान निकालना किस पे है, क्योंकि जो हिंदी वाले प्रश्न है तो हमने आपको बताया था, जो जो बाद में हमने फार्मूले लिखाए थे, जैसे क्षेत्रफल में सन्निकट मान, आयतन में सन्निकट मान, वही यहाँ पर फार्मूला यूज हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको लिख लेना है दिया है, जैसा बताएंगे वैसा ही आपको हल करना हिंदी वाले प्रश्न। तो भुजा पर ही सब कुछ डिपेंड होता है। तो यहाँ पर भुजा बता दी गई है एक्स मीटर। अब आगे देखो यहाँ पर और भी बताया है कि वृद्धि, तो भुजा एक्स है तो प्रतिशत को डेल एक्स अपॉन एक्स से आपको लिखना है, वो भी प्लस में। वृद्धि का मतलब होता है प्लस, और ह्रास अगर लिखा होता तो माइनस लेते। कहता घन के आयतन में होने वाला सन्निकट परिवर्तन ज्ञात किए, घन के आयतन में, तो डेल we आपसे मांगा गया है। यहाँ पर फार्मूला लगाएंगे आयतन का, और किसका आयतन होगा नाम जरूर दिया जाएगा प्रश्न में, नहीं तो देख लो कहीं ना कहीं नाम जरूर होगा। तो यहाँ पर बताया गया घन, तो घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यू, तो वही यहाँ पर लगा लेना है। तो यहाँ पे लिखना आपको पड़ेगा घन का आयतन, घन का आयतन आपको पता है, प्रश्नावली सिक्स पॉइंट जब हमने वन पढ़ाई थी तो हमने आपको फार्मूले बताए थे, राशियों में परिवर्तन की दर, ठीक है, वहां पर बता दिए थे फार्मूले, तो यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। घन का आयतन क्या होता है, भुजा क्यू, ठीक है, भुजा क्या है, एक्स है, तो बी बराबर क्या मिलेगा, एक्स क्यू, ठीक है। अब आपको अवकलन करना है, क्योंकि फार्मूला कौन सा लगाना है, डेल वी बराबर D V upon D X into del X, ये लगाना है फार्मूला। तो अवकलन भी आपको एक्स के सापेक्ष ही करना है, क्योंकि हमने बताया था भुजा पर ही सब कुछ डिपेंड है, दिया है या अवकलन करना है। तो भुजा एक्स है तो एक्स के सापेक्ष आपको अवकलन करना है, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर दोनों तरफ आपको क्या रखना है, डी अपॉन डी एक्स रखना है, ऐसे करके दोनों पक्षों में। V का क्या होगा, D V upon D X होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, b जो है परतंत्र है। जैसे y का अवकलन क्या होता था, D Y upon D X. तो याद रखना बराबर के इस तरफ जो भी आपको चर दिख जाए वो परतंत्र होगा, और बराबर के उस तरफ जो भी चर है वो स्वतंत्र होगा। कहने का मतलब है, स्वतंत्र का मतलब ये है कि अगर इसका अवकलन करेंगे डी अपॉन डी एक्स चला जाएगा, जब डी अपॉन डी एक्स चला जाएगा तो उस चर को क्या बोलते हैं, स्वतंत्र बोलते हैं। हमने आपको प्रश्नावली 5.2 में ये बात बताई थी, पार्ट 5 में सांद्रता तथा अवकलनीयता। अगर आप लोगों ने वो पार्ट क्लियर नहीं किया है तो आप लोग क्या करना, प्लेलिस्ट में देख लेना, कंप्लीट आपको मिल जाएगा। तो इसीलिए बोलते हैं स्वतंत्र और परतंत्र की कहानी आपको अगर ना पता हो तो आराम से प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोज देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अवकलन हुआ, एक सी घात एन का लगा लिया फार्मूला, तीन आगे घात कम कर दी। अब आपको फार्मूला यूज करना है, डेल वी बराबर D V upon D X into del X, ये फार्मूला आपको यूज करना है, ठीक है। अब क्या करना है, आपको मान रखना है। देखो D V upon D X का मान तो मिल ही गया, डेल एक्स का मान आपको निकाल लेना है। कैसे, देखो जब एक्स का इसमें इंटू करेंगे तो क्या मिलेगा, यहाँ पर निकाल देते हैं, तो हमें पता है ना एक्स अपॉन हंड्रेड, क्योंकि प्रतिशत का सिंबल हटा दिया, चिन्ह हटा दिया तो नीचे क्या आएगा, हंड्रेड आएगा, ये बात आपको पता है। तो जब एक्स का वन में इंटू करेंगे एक्स मिलेगा, अगर हम थोड़ा और हल करें जीरो पॉइंट जीरो वन इतना मिलेगा, ठीक है, और zero point zero one x. तो अगर जब डेल एक्स निकालते हैं तो आपको मात्रक भी पता हो, जैसे यहाँ पे मीटर है तो यहाँ पर आपको मीटर लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब आपको मान रखना है, D V upon D X का मान देख लो, D V upon D X का मान यहाँ से देख लो कितना है, three x square del X का मान देख लो कितना है, zero point zero one x metre, ठीक है। अब आपको एक्स का मान किसमें दिया है, मीटर में दिया है। तो आपको पता है घात ये क्या है, दो है ना। तो अगर हम मात्रक सहित ले लें तो क्या मिलेगा, मीटर स्क्वायर मिलेगा, क्योंकि भुजा अगर एक्स है दोनों पक्षों में वर्ग करेंगे तो एक्स स्क्वायर होगा, तो मात्रक का भी स्क्वायर होता है। अब जो यहाँ पे रखा था वही आपको रख लेना है, zero point zero one x metre. हमने आपको एक बात बताई थी कि अगर मात्रक सहित मान रखोगे तो आंसर शीट में मात्रक निकल के आएगा, तो याद नहीं करना पड़ेगा मात्रक, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं। आगे देखो, अभी ये हल नहीं हुआ है, हल करेंगे आगे। तो लिखना आप लोग डेल वी बराबर, तो यहाँ पे देखो क्या है, जब तीन का इसमें इंटू करेंगे कितना मिलेगा, जीरो पॉइंट जीरो, ठीक है, और थ्री का इंटू करेंगे तो हमें थ्री मिलेगा। अब एक्स का एक्स में इंटू करेंगे कितना मिलेगा, एक्स क्यूब। मीटर का स्क्वायर मीटर में इंटू करेंगे तो क्या मिलेगा, मीटर क्यूब। ये आंसर शीट आई है, नोट कर लो। इसी को बोलते हैं आयतन में होने वाला सन्निकट परिवर्तन, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं। अगला प्रश्न देखो, हिंदी वाले प्रश्न जैसा इसको हमने हल किया है, हिंदी वाले प्रश्न सेम टू सेम ऐसे ही हल किए जाएंगे। तो प्रश्न नंबर पाँच देख लो, यहाँ पर हम नंबर चेंज कर देते हैं, पाँच है ना। अब यहाँ पे भी बताया कि एक्स मीटर भुजा वाले, पहले तो भुजा ही आपको लिख लेना दिया है, क्योंकि भुजा पर ही सब डिपेंड होता है, अवकलन भी और दिया है। तो एक्स मीटर आपको यहाँ पे मिल गई भुजा। कहता है घन की भुजा में वन परसेंट ह्रास, तो वन परसेंट हमने आपको बताया था परसेंटेज को कैसे लिखा जाता है। अगर भुजा एक्स है तो डेल एक्स अपॉन एक्स से आपको प्रतिशत लिख लेना है, ह्रास है तो आपको माइनस यहाँ पे यूज करना है, ठीक है। जैसे अभी इससे पहले था वृद्धि तो वहाँ पर प्लस रख लिया था, जब मान रखा था तो वहाँ पर हमने प्लस, अ, यूज नहीं किया। कैलकुलेशन में आपको पता है कि दिया है हमें यूज कर लेते हैं, दिखा देते हैं कि वृद्धि है इसीलिए, लेकिन कोई दिक्कत नहीं प्लस के लिए, लेकिन माइनस के लिए दिक्कत है। अगर माइनस नहीं लगाया तो नंबर काट लेगा। तो ह्रास में माइनस तो ज़रूर आपको लिख लेना है, प्लस चाहे भले भूल जाओ कोई दिक्कत नहीं, लेकिन माइनस आपको यूज करना ही करना है। आगे लिखा घन के पृष्ठ क्षेत्रफल में होने वाले सन्निकट परिवर्तन ज्ञात कीजिए। पृष्ठ क्षेत्रफल में, पृष्ठ आपको पता है एस से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर आपसे मांगा गया है डेल एस, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, वही आपको फार्मूला लगा लेना है। तो यहाँ पर हम फार्मूला लिख देते हैं, घन के, घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल यस बराबर क्या होता है, सिक्स इंटू भुजा, ये होता है फार्मूला।
सिक्स इंटू भुजा का स्क्वायर होता है। अब देखो यहाँ पर भुजा क्या है, एक्स है, रख लो, सिक्स इंटू एक्स स्क्वायर। अब अवकलन किसके सापेक्ष करना है आपको पता है, भुजा अगर एक्स है ना तो एक्स के सापेक्ष ही यहाँ पर अवकलन करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर दोनों तरफ आपको क्या करना है, डी अपॉन डी एक्स रखना है। यहाँ पर भी आ जाओ, सिक्स इंटू एक्स स्क्वायर, तो क्या मिलेगा, D S upon D X. अब आगे बढ़ो, छः को आगे ले लेंगे, एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे, ठीक है। अब बात आती है, हम क्या करेंगे, एक्स की घात एन का लगा लेंगे घात आगे। जब घात आगे आएगी तो आपको पता है टू एक्स मिलेगा। कितना हुआ यहाँ पे, बारह एक्स। फार्मूला लगाएंगे, लेकिन उससे पहले यहाँ से डेल एक्स निकाल लो, एक्स का इंटू कर दो तो वन कितना मिलेगा, एक्स अपॉन इतना, ठीक है। परसेंटेज का हटा लिया ना, कितना आएगा, minus zero point zero one, ठीक है, इतना आएगा। अगर मात्रक मीटर है तो इसका भी मात्रक आपको मीटर लिख लेना है, क्योंकि इसको बोलते हैं त्रुटि, और त्रुटि का मात्रक आपको लिखना पड़ेगा। प्रश्न में अगर दिया है, देखो यहाँ पे मिला जीरो पॉइंट टू मीटर, तो इसलिए आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा मीटर। अब जब हम ज्ञात करेंगे डेल एस, ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, डेल एस ज्ञात करना है, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा फार्मूला। तो यहाँ पे एक और फार्मूला यूज कर लो, डेल एस बराबर D S upon D X और इंटू डेल एक्स। मान रखो D S upon D X का मान कितना है, ट्वेल्व एक्स है, इसका minus zero point zero one into X. अब मात्रक सहित आपको रखना है मीटर, ठीक है। अब इंटू करना है, जब आपने D S upon D X का मान रखा और भुजा किस में है, मीटर में है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे मीटर और कर लेना है, बारह एक्स मीटर। अब आपको इंटू कर लेना है, तो इंटू करेंगे कितना मिलेगा, बारह एकम बारह, zero point one two x metre square. और यहाँ पर एक एक्स है, यहाँ पर भी, तो कितनी हो जाएंगी घातें, दो हो जाएंगी, माइनस का आएगा। तो ये आंसर शीट आ गई डेल एस की। अब आपको पता है अगर माइनस हटा लें तो आंसर शीट क्या मिलेगी, पॉजिटिव में मिलेगी, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ह्रास, ठीक है, इतना आपको लिखना पड़ेगा। अगर माइनस आपने यहाँ से हटाया है तो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा ह्रास, तभी बोल सकते हैं घन के पृष्ठ क्षेत्रफल में होने वाला वाले सन्निकट परिवर्तन क्या होगा, ह्रास होगा। अब आगे बढ़ो, ये तो हो ही गया है, इसको हम रफ कर देते हैं, आप लोग नोट करते रहा करो। प्रश्न नंबर छः की बात करेंगे।
तो यहाँ पर हम चेंज कर देते हैं, हो गया ये। तब तक आप लोग क्या करो, वीडियो को लाइक वाइक कर दो, कमेंट वमेंट कर दो, ठीक है। तो प्रश्न नंबर छः में बोला है एक गोले की त्रिज्या सात मीटर मापी जाती है। तो यहाँ पर भुजा बताई गई है त्रिज्या में, तो सबसे पहले यही लिख लेना है क्योंकि आपको पता है सारी कहानी भुजा पर ही अटकी है। तो भाई दिया है लिख लो, त्रिज्या को आर से लिखते हैं, कितनी है, सात मीटर मापी जाती है, ठीक है। आगे बढ़ो, यहाँ पर बोला है जिसमें 0.02 मीटर की त्रुटि है। जब भी आपको त्रुटि यहाँ पर दिखाई दे तो किससे डिनोट करते हैं त्रुटि को? अगर आपने भुजा ली एक्स तो डेल एक्स में त्रुटि को लिखेंगे, अगर आपने भुजा आर ली तो डेल आर से लिखेंगे। तो भुजा क्या है, आर है, तो त्रुटि आपको किसमें लिखना है, डेल आर में लिखना है। तो यहाँ पर बताया गया है कितना है, 0.02 मीटर, ठीक है। यहाँ पर मात्रक आपको लिख लेना है। अब आगे देखो, यहाँ पर बोला है इसके आयतन के परिकलन में सन्निकट त्रुटि ज्ञात कीजिए। तो आपको पता है आयतन में सन्निकट त्रुटि ज्ञात करना है, तो क्या ज्ञात करना है, डेल वी ज्ञात करना है, ठीक है। आपको जरूरत पड़ेगी फार्मूले में D V upon D X की जरूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले आपको फार्मूला लगा लेना है आयतन का। तो आपको पता है नाम जरूर दिया गया होगा कि आयतन का फार्मूला किस पे लगाएँगे ना, ये तो पता ही होगा आपको। यहाँ पर गोले लिखा है, गोले की त्रिज्या, तो गोले का आयतन हम फार्मूला यहाँ पे यूज करेंगे। गोले का आयतन V बराबर चार बटे तीन पाई आर क्यू। अब आपको पता है यहाँ पे आर जो है त्रिज्या, ठीक है, तो इसी के सापेक्ष आपको अवकलन भी करना है। सब कुछ डिपेंड है पहला जो हम लिखते हैं, या भुजा एक्स होती तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करते हैं, लेकिन यहाँ पे आर है तो आपको आर के सापेक्ष अवकलन करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आर के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो इस तरफ भी आपको रखना है डी अपॉन डी एक्स बराबर के उस तरफ भी डी अपॉन डी एक्स रखना है, ठीक है। अब देखो आगे यहाँ पर क्या होगा, D V upon D X होगा। यहाँ पे आ जाओ, चार बटे तीन पाई आगे, आपको पता है कि जब भी चर का अचर में इंटू होता है और अवकलन करना है तो अचर आगे आ जाता ना, केवल चर का ही अवकलन करना है। भाई यहाँ पर आर लिखो, एक्स ना लिखो, ठीक है, आर क्यू। अब देखो चार बटे तीन पाई, इसका अवकलन क्या होगा, थ्री आर स्क्वायर, तीन से तीन कैंसिल होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. ये आया है D V upon D R का मान। अब इसके बाद आपको क्या करना है, जो भी पूछा गया है उसका फार्मूला रख लो, D V upon D R into del R. अब आपको पता है कि डेल आर तो यहाँ पर दे दिया गया है पहले से, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको मान रखना है सात और जीरो पॉइंट जीरो टू, इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको मान रखना है और आगे हल करना है। तो डी डेल वी बराबर क्या आएगा यहाँ पे, D V upon D R कितना है, four pi R square into del R. अब आपको मान रखना है फोर पाई, आर का मान कितना था, सात मीटर। मात्रक सही तो रखो तो आंसर शीट में मात्रक निकलेगा, मात्रक याद नहीं करना पड़ेगा। डेल आर का मान क्या था, zero point zero two metre, इतना ही था। अब आपको पता है, पहले हम क्या करेंगे, सात का स्क्वायर करेंगे, फोर पाई सात का स्क्वायर उनचास। अब यहाँ पे आ जाओ, जीरो पॉइंट जीरो टू मीटर। आपको पता है यहाँ पर जैसे प्रश्न में अगर पाई का मान दिया गया होता तो हम प्रश्न का मान मतलब पाई का मान रखते, तो प्रश्न में तो दिया नहीं गया। जब आपको प्रश्न में पाई का मान ना दे तो आपको आंसर शीट पाई में ही निकालना। जब प्रश्न में दे दे तभी पाई का मान रखेंगे, अगर प्रश्न में नहीं दिया है पाई का मान तो नहीं रखेंगे, ठीक है। तो पाई में ही हमें आंसर शीट निकालना है, तो फोर पाई ऐसे रखेंगे, इसका इंटू कर लेंगे, दो नेम अठारह, ठीक है, दो चाकू आठ एक नौ, तो जीरो मतलब टू जीरो, दो अंक हैं, दो अंक के बाद दशमलव लगा दो, इतना आएगा और मीटर क्यूब हो जाएगा। गुणा आपके समझ में आया होगा, दो नेम अठारह, दो चाकू आठ एक नौ। अब आगे बढ़ो, अब चार का इंटू करना है, चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है, चार नेम छत्तीस, तो कितना मिला हमें, उनतालीस मिला। अब देखो दशमलव देख लेते हैं कितने अंक के बाद लगाएंगे, दो अंक है ना, तो दो अंक के बाद दशमलव आपको लगाना है। तो यहाँ पे लिखना है मीटर क्यूब, तो मात्रक भी निकल आया। तो ये आंसर शीट आ गई डेल we, और यही हमसे मांगा गया था आयतन के प्रकलन में सन्निकट त्रुटि ज्ञात कीजिए। तो आप लोग इसको नोट कर लो, ठीक है, थ्री पॉइंट नाइन टू। अब अगला प्रश्न देखो, सारे के सारे ऐसे ही लगाएंगे और हिंदी वाले जो हैं ऐसे ही लगेंगे भी। प्रश्न नंबर सात की बात करें तो छः हटा देते हैं, यहाँ पर सात कर देते हैं। तो यहाँ पर बोला है एक गोले की त्रिज्या नौ मीटर मापी जाती है। तो सबसे पहले यही लिखना है, क्योंकि इसी पर तो सब कुछ होगा, अवकलन भी होगा और जि-, जिसका मान पूछा जाएगा उसमें भी हमें त्रुटि की ज़रूरत है। तो यहाँ पे सबसे पहले लिख लेना है आर बराबर नौ मीटर, ठीक है। अब आगे लिखा है जिसमें ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री सेंटीमीटर की त्रुटि है। तो यहाँ पर आपको मात्रा दिख रहा है मीटर, यहाँ पे क्या सेंटीमीटर, तो मीटर ही कर लेना, मीटर ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपने भुजा क्या ले ली, आर ले ली। तो त्रुटि कैसे लिखते हैं, डेल आर से, ठीक है।
प्रतिशत को बता देते हैं फिर, प्रतिशत को डेल आर अपॉन आर से लिखा जाता है और त्रुटि को केवल डेल आर से लिखते हैं। तो तभी हमने लिख लिया है डेल आर बराबर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री मीटर। अब आगे बढ़ो, आगे लिखा है इसके पृष्ठ क्षेत्रफल के परिकलन में सन्निकट त्रुटि ज्ञात कीजिए क्षेत्रफल में, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डेल एस का मान निकालना है, क्योंकि पृष्ठ लिखा है, पृष्ठ क्षेत्रफल, तो यस से ही डिनोट करते हैं। अब आपको फार्मूला यहाँ पे यूज करना है, पृष्ठीय क्षेत्रफल का यूज करना है, लेकिन किसके लिए नाम दिया जाएगा प्रश्न में, देख लो। गोला, यहाँ पे गोले की त्रिज्या नाइन मीटर मापी जाती है, तो हमें पता है गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पे यूज करना है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो आपको पता है पृष्ठीय क्षेत्रफल एस बराबर क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, यही होता है। कहने का मतलब है वक्र पृष्ठ या संपूर्ण पृष्ठ गोले का सेम होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, वक्र पृष्ठ हो चाहे संपूर्ण पृष्ठ हो। तो यहाँ पे पृष्ठीय लिखा है, तो आपको पता है जब भी प्रश्न में पृष्ठीय लिखा हो तो संपूर्ण पृष्ठ हम जान जाते हैं कि दिया है। वक्र पृष्ठ अगर दिया गया होगा तो लिखा हुआ होगा वक्र पृष्ठ, ठीक है। अगर पृष्ठीय लिखा है तो संपूर्ण पृष्ठ का ही फार्मूला यूज करते हैं। तो इसका सेम था तभी हमने लिखा पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब अवकलन करना है, किसके सापेक्ष करना है, त्रिज्या आपने पहले ही लिख ली भुजा में आर, तो आर के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आर के सापेक्ष अवकलन करने पर। अब आगे देखो, यहाँ पर डी अपॉन डी आर लिखना पड़ेगा दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा D S upon D R हो जाएगा। यहाँ पे आ जाओ, फोर पाई आगे ले लेंगे और अवकलन होगा आर स्क्वायर का। आपको पता है चर आगे आ जाता है, मतलब अचर आगे आ जाता है, चर का ही अवकलन करना पड़ता है। तो यहाँ पे टू आर आएगा, कहने मतलब है एट पाई आर आएगा। अब आपको जो भी ज्ञात करना है उसका फार्मूला यूज कर लेना है। डेल एस बराबर D S upon D R into del R, ठीक है। अब आपको मान रखना है, D S upon D R का पहले रखो, इसको हम रफ कर देते हैं।
तो यहाँ पर डेल एस आपको लिखना पड़ेगा, बराबर में D S upon D R क्या है, eight pi R into del R. अब आपको मान रखना है एट पाई आर का मान देख लो प्रश्न में देख लो, यहाँ पे तो रफ कर चुके हैं, आठ मतलब नौ मीटर है। डेल आर का मान zero point zero three metre. अब आपको पता है नौ का इंटू कर लेंगे, eight pi into twenty seven मिलेगा, नौ तिया सत्ताईस होते हैं। आगे बढ़ जाओ, ये मीटर का मीटर में इंटू होगा, मीटर स्क्वायर हो जाएगा। आठ का इंटू करो, आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, तो दो अंक के बाद दशमलव लगेगा, two point one six pi metre square. यहाँ पे पाई भी लिखना है आपको, पाई मीटर स्क्वायर। ठीक है, ये हो गया, यही हमसे मांगा गया था। पृष्ठ क्षेत्रफल के परिकलन में सन्निकट त्रुटि ज्ञात कीजिए। तो आप लोग इसको नोट कर लो, यहाँ पर प्रश्न सात भी हो गया कंप्लीट। चलो नोट करो, जल्दी नोट करो। आप लोग प्रश्न आठ देखिए, यहाँ पर बताया गया यदि एफ एक्स बराबर थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन एक्स प्लस फाइव हो, आगे लिखा तो एफ थ्री पॉइंट जीरो टू का सन्निकट मान है। तो चार ऑप्शन दे दिए गए, एक ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट होगा। तो प्रश्न आठ को हल करने से पहले हम आपको ये बता देते हैं, ये प्रश्न आठ किसकी तरीके से हल होगा बताइए। आपको पता है कि जो फलन का मान दिया गया है वो बहुपद में दिया गया है। प्रश्न दो और तीन हल करवाए थे सेम टू सेम, वैसे ही प्रश्न आठ हल होगा। तो इसका हल आप लोग देखो, यहाँ पे सबसे पहले दिया गया फलन लिखना है, जो भी यहाँ पे दे दिया गया है, दिया गया फलन एफ एक्स बराबर आपको लिख लेना है थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन एक्स प्लस का फाइव। ठीक है, अब आपको अपकलन करना है, तो यहीं पे कर देते हैं अपकलन एक्स के सापेक्ष, कितना होगा दो आगे, तो दो आगे तीन का गुणा हो जाएगा तो कितना मिलेगा सिक्स एक्स, यहाँ पे फिफ्टीन। ठीक है, एक्स का कितना होगा वन होगा, और पाँच का क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, क्योंकि अचर पद का आपको पता है जीरो होता है, तो ना लिखो। ठीक है, अब आपको फार्मूला लगा लेना है, एफ एक्स प्लस का एच बराबर H F dash X plus का एफ एक्स, यही फार्मूला है। ठीक है, अब आपको मान रखना है, एफ डैश एक्स का रखना है, तो F X plus H as it is आपको लिखना है और एच को भी एट इट इज आपको लिख लेना है। एफ डैश एक्स यहाँ से देखो सिक्स एक्स प्लस का five T fifteen, F X का मान देख लो कितना है, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का फिफ्टीन एक्स प्लस का फाइव।
अब आगे देखो, अब आपको पता है कि यक्स का मान और यस का मान हम कहाँ से लेंगे, जिसका सन्निकट मान पूछा गया। किसका पूछा गया, 3.02। तो हमने बताया था बहुपद वाले जब प्रश्न होते हैं तो दशमलव के आगे जो संख्या लिखी है उसे ही x बराबर हम लिख लेते हैं। फिर उसके बाद h का मान यहीं से लेंगे, zero point two, zero point two तो लेंगे लेकिन दशमलव सहित लेंगे, तो 0.02। अब आपको मान रख लेना है यहाँ पर, x का मान रखो 3 और h का मान क्या है 0.02 बराबर h को ऐसे ही आपको रख लेना है, लेकिन मान आपको रख लेना है क्योंकि यहाँ पर h का मान दिख रहा है। अब आपको क्या करना है, x का मान रखना है, कितना है 3, ठीक है, और प्लस का 15। अब आगे देखो प्लस यहाँ पे देखो थ्री एक्स तीन का स्क्वायर, क्योंकि जहाँ पे x यहाँ पे दिख रहा है वहाँ पे कितना रखना है, 3 रखना है। फिर उसके बाद प्लस का 15 इंटू एक्स है ना, तो आपको 3 रख लेना है, प्लस का 5। अब आगे देखो यहाँ पे, यहाँ पे प्रश्न ही बन जाता है 3.02, इसी का सन्निकट मान पूछा गया है। आगे देखो 0.02 यहाँ पे कितना आएगा, 18 प्लस का 15 आ जाएगा। अब वहाँ पे देखो डायरेक्ट यहाँ पे लिख देते हैं 3 का स्क्वायर 9 और 9 का इंटू करेंगे 3 में 27। अब यहाँ पे आ जाओ, कितना मिलेगा, 15 का 3 में इंटू करेंगे तो 45 मिलेगा, मीन्स 45 मिल जाएगा, प्लस का 5। अब आपको प्लस करना है यहाँ पर और यहाँ पर देखो 0.02, आठ पाँच तेरह, एक एक दो एक तीन मिलेगा। यहाँ पे आ जाओ, जोड़ेंगे, ये हो गए पचास, पैंतालीस प्लस पाँच पचास, पचास और बीस सत्तर और सात सतहत्तर, ठीक है। अब आपको इंटू करना है, कितना मिलेगा 0.66 प्लस का 77। जब हम प्लस करेंगे तो आपको पता सतहत्तर दशमलव सिक्स सिक्स मिल जाएगा। तो विकल्प कौन सा करेक्ट है, डी करेक्ट है। आप लोग इसको क्या करो, नोट कर लो, ये किसका मान निकला है, यह 3.02 का निकला है। हो गया ना, हमने बताया था चार ऑप्शन में एक करेक्ट होगा, इसको हम रफ कर देते हैं। प्रश्न नंबर 9, प्रश्न नंबर 9 में भी चार ऑप्शन हैं, एक ऑप्शन करेक्ट होगा। तो सबसे पहले आपको प्रश्न जो है 9 पढ़ लेना है, थोड़ा सा यहाँ पे रफ कर देते हैं, फिर आपको हल करवाएंगे।
तो यहाँ पर हम चेंज कर देते हैं, प्रश्न आठ है तो क्या लिख देते हैं, नौ लिख देते हैं। यहाँ पर भी इसको रफ कर देते हैं। अब देखो कहता है भुजा में तीन परसेंट वृद्धि के कारण भुजा यक्स के घन के आयतन में सन्निकट परिवर्तन है। तो ये बताइए प्रश्न नौ किसकी तरीके से लगेगा, पता है आपको। प्रश्न चार जो अभी हमने हल करवाया था ना, सेम टू सेम आपको लगा लेना है। तो प्रश्न नंबर नौ जो है प्रश्न चार की तरह हल होगा। तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, दिया है। अब क्या करेंगे, यहाँ पे तीन परसेंट की वृद्धि है, तो आपको पता है प्रतिशत को कैसे लिखा जाता है। अगर आपने चर एक्स ले लिया तो डेल एक्स अपॉन एक्स आपको लिखना है प्लस का थ्री परसेंट, क्यों, वृद्धि है ना। अगर आपने भुजा आर ले ली है, भुजा क्या ले ली, आर, यहाँ पे क्या भुजा ले ली थी, एक्स ले ली थी, तो हमें लिखना पड़ा था डेल एक्स अपॉन एक्स। यहाँ पे भुजा आर ले ली तो डेल आर अपॉन आर, भुजा का मतलब है त्रिज्या, ठीक है, यहाँ पे त्रिज्या को शो करते हैं आर को, डेल आर अपॉन आर लिखना है प्लस का थ्री परसेंट ऐसे करके। लेकिन भुजा है ना, त्रिज्या अगर लिखा होता तो हम आर लेते, तो भुजा को हमेशा एक्स से ही डिनोट किया जाता है। और आगे भी लिखा भी है, यहाँ पे देखो भुजा एक्स लिखा है, तो सबसे पहले आपको वही लिख लेना है, भुजा बराबर एक्स मीटर, ठीक है, क्योंकि आंसर शीट मीटर में है, तो भुजा एक्स मीटर के घन के आयतन में सन्निकटन, सन्निकट परिवर्तन है। तो यहाँ पे भुजा एक्स मीटर में आपको लिख लेना है, ठीक है, थोड़ा यहाँ पे लिख देते हैं एक्स मीटर, ठीक है। और आगे क्या लिखा है देख लेते हैं बुक में क्या लिखा है, पूरा प्रश्न सही से देख लेते हैं। भुजा एक्स प्रश्न में भी मीटर नहीं दिया है, मात्रक नहीं दिया है, लेकिन ऑप्शन में तो मात्रक दिया गया है, तो वहाँ पे लिख लेना, मिस प्रिंट हो गई होगी। एक्स मीटर के घन के, एक्स मीटर के घन के आयतन में सन्निकट परिवर्तन है, ठीक है। तो हमसे क्या मांगा गया है, डेल एक्स मांगा गया है, ठीक है। और यहाँ पर सबसे पहले ये लिखना है तीन परसेंट की वृद्धि, कैसे लिखोगे, डेल एक्स अपॉन एक्स बराबर प्लस में तीन परसेंट लिखना है, क्योंकि वृद्धि है ना। अब आपसे क्या मांगा गया है, आयतन में सन्निकट, तो डेल we बराबर क्वेश्चन मार्क, फार्मूला कौन सा लगेगा, घन का आयतन, ठीक है। तो देख लेना है प्रश्न में नाम, तो क्या नाम दिया गया है, घन दिया गया, तो घन का आयतन आपको फार्मूला लगा लेना है, क्या होता है, भुजा क्यू, ठीक है। वी बराबर क्या होगा, एक्स क्यू, ठीक है, भुजा आपने देख लिए, प्रश्न में एक्स है तो एक्स क्यूब मिलेगा। अवकलन किसके सापेक्ष करोगे? तो भुजा भुजा पर ही डिपेंड होता है अवकलन। तो भुजा एक्स है तो एक्स के सापेक्ष ही आपको अवकलन करना है। तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, तो क्या करना है, दोनों तरफ आपको d अपॉन डी एक्स रखना है। यहाँ पे क्या आएगा, d v upon d x आएगा, बराबर में देख लो तीन आगे एक घात कम कर लेंगे, यही तो अवकलन होता है। अब आपको पता चल गया कि d v upon d x three x square है। अब एक फार्मूला और यूज करेंगे जिसका मान हमसे पूछा गया है सन्निकट, तो डेल बी में पूछा गया, तो d v upon d x into del x. अब आपको मान रखना है three x square, x square रख लिया तो मीटर स्क्वायर भी कर लो क्योंकि भुजा जो है मीटर में है। डेल एक्स का मान देख लो, यहाँ से निकालो, यहाँ से निकाल लो डेल एक्स का मान कितना आएगा, three upon hundred into x, मतलब zero point zero three x. इस तरफ लिख देते हैं थोड़ा सा, zero point zero three x metre, मात्रक जरूर लिखना है। अब मान आपको रखना है zero point zero three x metre. अब इंटू करना है, आंसर शीट आ जाएगी तीन तिरका नौ, जीरो पॉइंट इतना, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो नाइन। अब एक्स का एक्स में इंटू करें कितना आएगा, एक्स क्यू आएगा। मीटर स्क्वायर का इंटू मीटर में करेंगे तो मात्रक भी पता चल जाएगा। तो आंसर शीट ये आई है zero point zero nine x cube. तो देख लो कौन सा विकल्प सही है, zero point zero nine x cube, ये करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न सिक्स पॉइंट फोर के कंप्लीट प्रश्न हल करवा दिए। अब आपको नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में प्रश्न सिक्स पॉइंट फोर के उदाहरण हल करवाएंगे। अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक कर देना। अगर च-, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ में चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। धन्यवाद।